हेलो एवरीवन, आज हम सीखने वाले हैं Units और Limits कमांड। Units कभी इस्तेमाल होता है जब भी नया फाइल आप चालू करते हैं तो यहाँ पर कुछ लाइन बनाया, उसके लिए होम टैब में से यहाँ पर ड्रॉ पैनल में से लाइन कमांड लिया, फर्स्ट पॉइंट सेलेक्ट किया, लाइन स्ट्रेट डायरेक्शन में आने के लिए यहाँ पर एफेक्ट ऑन रखा। ओके, यहाँ पर कितना लंबा लाइन बनाना है, समझो बीस का लाइन बनाना है या फिर तीस का लाइन बनाना है तो तीस टाइप किया। ये तीस मिलीमीटर है या इंचेस है वो कैसा कैसा हम डिसाइड कर सकते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर फॉर्मेट में जाके यहाँ पर हमको यूनिट सेट करना पड़ता है, शॉर्टकट की यूएन। तो ड्राइंग Units का डायलॉग बॉक्स ओपन होता है। यहाँ पर लेंथ का टाइप डेसिमल रहेगा तो ड्राइंग मिलीमीटर में तैयार होता है। लेंथ का टाइप आर्किटेक्चर या इंजीनियरिंग लिया तो ड्राइंग इंचेस में तैयार होता है। पहला डेसिमल का देखते हैं, यहाँ पर डेसिमल लिया तो ड्राइंग अभी मिलीमीटर में तैयार होगा। यहाँ पर लेंथ का टाइप डेसिमल रखा जाता है तो इंसर्शन स्केल भी यहाँ पर आपको मिलीमीटर रखना पड़ता है। ओके, यहाँ पर प्रिसीजन कितना चाहिए वो आप यहाँ से सेट कर सकते हो। इस डॉट के बाद जितना ज़्यादा ज़ीरो रखोगे उतना प्रिसीजन आपका बढ़ता जाएगा। यहाँ पर लेंथ का टाइप डेसिमल है तो ड्राइंग मिलीमीटर में तैयार होता जाएगा। ओके, पहले डेसिमल का पूरा देख लेते हैं। अभी ड्राइंग मिलीमीटर में तैयार होगा। इसका भी प्रिसीजन कितना चाहिए वो एक्यूरेसी आप यहाँ से सेट कर सकते हो। डॉट के बाद जितना ज़्यादा ज़ीरो रखोगे उतना एक्यूरेसी आप बढ़ा के सेट किया जा सकता है। समझो दो ज़ीरो रखा, डबल ज़ीरो लिया तो पंद्रह पॉइंट पच्चीस तक वैल्यू आप दे सकते हो। समझो चार ज़ीरो रखा तो पंद्रह पॉइंट चार हज़ार तीन सौ अड़तीस तक वैल्यू आप दे सकते हो। मतलब डॉट के बाद का वैल्यू आप बढ़ा के सेट कर सकते हो, लेकिन कंप्यूटर उससे स्लो हो सकता है। इसके लिए आवश्यक जितना आवश्यक है उतना ही प्रिसीजन लिया जाता है। दो ज़ीरो सफिशिएंट रहता है। ओके, बाद में अ, अगला ऑप्शन आता है इंसर्शन स्केल। इंसर्शन स्केल यहाँ पर मिलीमीटर, यहाँ पर लेंथ का टाइप डेसिमल है तो इंसर्शन स्केल आपको मिलीमीटर रखना पड़ता है, ताकि कोई भी ब्लॉक या ड्राइंग आप इस फाइल में इंसर्ट करते हो तो वो मिलीमीटर में इंसर्ट हो जाएगा। ओके, उसके हिसाब से वो ऑटोमेटिकली स्केल एडजस्ट कर लेता है। इतना ध्यान में रखो कि यहाँ पर डेसिमल रहेगा तो यहाँ पर इंसर्शन स्केल मिलीमीटर रखना रखा जाता है। यहाँ पर लेंथ का टाइप आर्किटेक्चर या इंजीनियरिंग लिया तो आपको इंसर्शन स्केल यहाँ पर इंचेस रखना पड़ता है। ओके, अभी ड्राइंग मिलीमीटर में बनाना है तो लेंथ का टाइप यहाँ पर डेसिमल रखा, लेंथ का टाइप डेसिमल है तो इंसर्शन स्केल आपको मिलीमीटर रखना पड़ेगा। ओके, ओके, तो यहाँ पर लेंथ का टाइप डेसिमल है तो जो भी ड्राइंग आप बनाओगे वो मिलीमीटर में तैयार होता जाएगा। अभी यहाँ पर समझो पचास का लाइन बना है तो ये पचास मिलीमीटर का लंबा लाइन रहेगा ऐसा हम कह सकते हैं। यहाँ बाद में यहाँ पर यूनिट्स कमांड लिया, यहाँ पर पचास का लाइन बना है लेकिन उसके साथ में आपको Dimension style में भी वही यूनिट आपको रखना पड़ता है। एनोटेशन में गए, यहाँ पर Dimension style में गए, यहाँ पर इसका शॉर्टकट की डी, यहाँ पर मॉडिफाई बटन पर क्लिक किया, यहाँ पर Primary यूनिट्स भी डेसिमल ही रखना पड़ता है तो ही Dimension आपका बराबर आएगा। वहाँ पर फाइल में डेसिमल है तो यहाँ पर भी file यूनिट डेसिमल है तो यहाँ पर भी Dimension यूनिट आपको डेसिमल रखना पड़ता है। फाइल का यूनिट समझो आर्किटेक्चर इंजीनियरिंग लिया तो यहाँ पर भी आपको आर्किटेक्चर इंजीनियरिंग लेना पड़ेगा, ओके, तो ही आपका Dimension बराबर आता है। ओके दिया, ओके दिया। यहाँ पर Dimension मापना है तो एनोटेशन में यहाँ पर लीनियर कमांड लिया, फर्स्ट पॉइंट सेकंड पॉइंट, तो इसका Dimension मापा जा सकता है। ये 50 मिलीमीटर है। ये थोड़ा जूम करके देखते हैं, ये काफ़ी छोटा लग रहा है तो इसका साइज बढ़ाना है तो एनोटेशन में Dimension style में गए, मॉडिफाई में यहाँ पर फिट में ओवरऑल स्केल बढ़ा लिया, एक का पाँच दस या बीस कुछ तो भी कर लिया, और Primary यूनिट्स में यहाँ पर ट्रेलिंग ऑप्शन ऑन रखा, ओके दिया, क्लोज ऑप्शन लिया, तो यहाँ पर ये पचास का लाइन तैयार हुआ रहेगा। ओके, Units में और कुछ ऑप्शंस है। यहाँ पर सैंपल आउटपुट में आपको ड्राइंग किस तरह दिखाया जाएगा, आप सॉरी ये किस तरह वैल्यू आप दे सकते हो वो सैंपल के तौर पर यहाँ पर दिखाया हुआ है। बाद में रेंडर करते वक्त लाइट का आवश्यकता पड़ता है, उसका यूनिट कौन सा रखना है वो यहाँ से सेट किया जा सकता है। लेंथ का यूनिट अगर रेंडर करते वक्त लाइट का आवश्यकता पड़ता है, उसका यूनिट बाय डिफॉल्ट इंटरनेशनल रहता है। अमेरिकन भी यूनिट है लेकिन उसका उतना इस्तेमाल नहीं होता है। ओके, बाद में एंगल मापते वक्त कौन से यूनिट में मापना चाहिए वो यहाँ से सेट किया जा सकता है। बाय डिफॉल्ट डेसिमल डिग्री रहता है। ग्रेडियंट्स रेडियंस भी यूनिट्स आते हैं लेकिन उसका उतना इस्तेमाल नहीं होता है। इसका भी एक्यूरेसी कितना चाहिए वो यहाँ से आप सेट कर सकते हो। जितना ज़्यादा जीरो रखोगे उतना एक्यूरेसी आपका बढ़ता जाएगा, लेकिन कंप्यूटर स्लो होता है, इसके लिए आवश्यक उतना ही प्रिसीजन आपको लेना है। ओके, इसका डॉट के बाद जीरो नहीं रखा तो भी चलेगा, आ, अगर आवश्यकता है तो एक जीरो रख सकते हो लेकिन आवश्यकता नहीं पड़ता है। नॉर्मली एंगल एंटी क्लॉकवाइज मापा जाता है, मतलब ये जीरो, ये 90, ये 180, इस तरह से एंटी क्लॉकवाइज मापा जाता है। ओके, घड़ी के कांटे के उल्टे दिशा में मापा जाता है। अगर क्लॉकवाइज ऑप्शन सिलेक्ट कर लिया तो घड़ी के कांटे के मुताबिक एंगल मापा जाएगा, मतलब ये एक्स एक्सिस जीरो रहेगा, minus x minus y axis ninety degree, minus x axis one eighty degree, ऐसा घड़ी के कांटे के दिशा में वो मापा जाता है, इस डायरेक्शन में, नहीं तो बाय डिफ़ॉल्ट एंटी क्लॉकवाइज मापा जाता है। मतलब X axis zero, Y axis ninety degree, minus X axis one eighty degree, minus Y axis minus Y axis two seventy degree, ऐसा वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मापा जाता है। ओके, यहाँ पर और एक ऑप्शन आता है डायरेक्शन। डायरेक्शन पर क्लिक किया तो एंगल किधर से मापना चाहिए वो आप यहाँ से सेट कर सकते हो। बाय डिफ़ॉल्ट इस डायरेक्शन में जीरो डिग्री रहता है, मतलब जो एक्स एक्सिस का डायरेक्शन रहता है वो जीरो डिग्री पकड़ा जाता है। अगर वर्टिकल से जीरो डिग्री चालू करना है तो नॉर्थ में 90 आप सेट कर सकते हो, नहीं तो ईस्ट में ही जीरो डिग्री ज़्यादातर बाय डिफ़ॉल्ट सेट रहता है, इसमें चेंज करने का ज़रूरत नहीं है। ओके दिया। इसके बारे में और कुछ जानकारी चाहिए तो हेल्प से आप ले सकते हो। ओके दिया। तो यहाँ पर ये डेसिमल का फाइल यहाँ पर तैयार किया जा सकता है। समझो यहाँ पर अभी इस फाइल को समझो डेसिमल करके नाम दे के रखा, ज़रूरत नहीं वैसा। ओके, अभी समझो इंचेस में कुछ ड्राइंग बनाना है। ओके, तो यहाँ पर फॉर्मेट में यूनिट्स कमांड लिया, शॉर्टकट की यूएन। यहाँ पर लेंथ का टाइप आर्किटेक्चर या इंजीनियरिंग रखना पड़ेगा। समझो आर्किटेक्चर लिया। ओके, यहाँ पर लेंथ का टाइप आर्किटेक्चर लिया तो इंसर्शन स्केल भी आपको इंचेस में लेना पड़ता है। ओके, आर्किटेक्चर या इंजीनियरिंग लिया तो ड्राइंग इंचेस में तैयार होते जाएगा। ओके, पहले इंजीनियरिंग देखते हैं। तो डॉट में वैल्यू दिया जा सकता है। इधर भी डॉट के बाद कितना ज़्यादा जीरो चाहिए वो आप यहाँ से सेट कर सकते हो। ओके, ओके दिया। यहाँ पर क्या रहता है, लाइन कमांड लिया, स्ट्रेट डायरेक्शन में तैयार करना है तो यहाँ पर एफ एट ऑन रखा तो स्ट्रेट डायरेक्शन में लाइन आप बना सकते हो। यहाँ पर भी इंजीनियरिंग में फीट इंचेस दिया जाता है। फीट कैसा देना जाता है, समझो फीट का वैल्यू देना है तो समझो दो, दो फीट चार इंच बनाना है तो फीट देना है तो यहाँ पर पहला single of first to face देना पड़ता है, दो के बाद single of first to face दिया और चार इंचेस देना है तो चार टाइप किया और बाद में double of first to face लिया, शिफ्ट प्रेस करके double of first to face लिया जा सकता है। तो दो फीट चार इंच का लंबा लाइन तैयार हो जाता है। यहाँ पर फॉर्मेट यूनिट में इंजीनियरिंग सेट किया तो Dimension style में भी वही यूनिट आपको रखना पड़ेगा। इसके लिए Dimension style में गए, शॉर्टकट की डी, मॉडिफाई बटन पर क्लिक किया, यहाँ पर Primary यूनिट्स और इंजीनियरिंग सेट किया। ओके दिया। यहाँ पर Dimension मापना है तो लीनियर कमांड लिया, फर्स्ट पॉइंट सेकंड पॉइंट, तो यहाँ पर दो फीट चार इंचेस वैल्यू यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। ओके। हम्म, वैसे ही अगर आर्किटेक्चर में काम इंचेस का और एक तरीके से वेल स्केच बनाया जा सकता है। उसके लिए यहाँ पर फॉर्मेट में यूनिट्स कमांड लिया, यहाँ पर लेंथ का टाइप आर्किटेक्चर रखा जा सकता है। ओके, यहाँ पर लेंथ का टाइप आर्किटेक्चर रखा तो इंसर्शन के लिए भी आपको इंचेस रखना पड़ेगा। आ, इस आ, मतलब आर्किटेक्चर कभी लिया जाता है, दो पूर्णांक एक चतुर्थांश, तीन पूर्णांक एक अष्टमांश, ऐसा वैल्यू अगर देना रहेगा तो आर्किटेक्चर यहाँ पर सेट किया जा सकता है। ओके दिया, यहाँ पर लाइन कमांड लिया, स्ट्रेट डायरेक्शन में बनाना है तो एफ एट यहाँ पर ऑन रखा, एफ एट ऑन रखा। यहाँ पर कितना लंबा लाइन बनाना है, समझो दो फीट का, दो फीट, दो फीट चार इंच, यहाँ पर भी फीट में वैल्यू देना है, दो फीट लिया और चार इंचेस देना है, चार टाइप किया, इंचेस देना है तो डबल ऑफ फर्स्ट फेस लिया, तो दो फीट चार इंच का लाइन यहाँ पर तैयार हो जाएगा। ओके, यहाँ पर आ, कुछ ऑप्शंस रहते हैं, दो फीट यहाँ पर Dimension style में गए, यहाँ पर मॉडिफाई में गए, यहाँ पर Primary यूनिट्स में आ, आपको ये Primary यूनिट में यूनिट जो है वो आर्किटेक्चर रखना पड़ेगा। ओके दिया, क्लोज ऑप्शन लिया, यहाँ पर लीनियर कमांड लिया, फर्स्ट पॉइंट सेकंड पॉइंट, तो दो फीट चार इंच का लाइन यहाँ पर तैयार होता जाएगा। यहाँ पर भी कैसा रहता है, अगर ड्राइंग लाइन इंच फीट में बनाना है तो दो फीट लिया, फीट देना है तो सिंगल ऑफ फर्स्ट फेस लिया जाता है, इंचेस में देना है तो डबल ऑफ फर्स्ट फेस लिया जाता है, कुछ टाइप नहीं किया तो बाय डिफॉल्ट वो इंचेस लेता है। ओके ओके, तो ये दो इंच का लाइन यहाँ पर तैयार हुआ रहेगा। ओके, अभी यहाँ पर आर्किटेक्चर में लाइन वगैरह बनानी है तो समझो साढ़े पाँच इंच का लाइन बनाना है, नहीं, ये आर्किटेक्चर का विशेष साढ़े पाँच इंच का लाइन बनाना है तो पाँच टाइप किया, अभी एक पूर्णांक है एक अपूर्णांक है, तो ऐसे में डैश दिया, बाद में one divided by two, one divided by two, one divided by two type किया तो साढ़े पाँच, पाँच पूर्णांक लिया, बाद में डैश आपको देना पड़ेगा, बाद में वन दिया डिवाइडेड बाय टू, तो साढ़े पाँच का लाइन यहाँ पर बनाया जा सकता है। ये कुछ single of first face double of face two face नहीं लिया तो वो इंचेस में लेता है। यहाँ पर भी Dimension style में गए, शॉर्टकट की डी, यहाँ पर Primary यूनिट्स यहाँ पर आर्किटेक्चर है, इसका कंफर्मेशन कर लिया। यहाँ पर लीनियर कमांड लिया, फर्स्ट पॉइंट सेकंड पॉइंट, तो यहाँ पर इस तरह से वैल्यू आपको दिखाई देगा। ओके, उस इस तरह से इस तरह से वैल्यू दिखाना है तो आपका यूनिट आर्किटेक्चर में रखना पड़ेगा। आ, ये हो गया यूनिट्स के बारे में। ओके, अगला आता है Limits. Limits का भी इस्तेमाल होता है। अगर आपको पता है कि आपके ड्राइंग का मैक्सिमम लेंथ विड्थ पता है, ये स्क्रीन जो रहता है वो अनलिमिटेड रहता है। अगर आपके ड्राइंग का मैक्सिमम लेंथ विड्थ आपको पता है तो ऐसे में स्क्रीन को लिमिट सेट किया जा सकता है। कर्सर किधर घूम रहा है वो यहाँ पर नीचे कोऑर्डिनेट्स में आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर समझो रेक्टेंगल बना लिया, रेक्टेंगल कमांड लिया, फर्स्ट कॉर्नर पॉइंट के लिए यहाँ पर जीरो कॉमा जीरो लिया, और, और यहाँ पर other corner point directly length width पता है तो बीस कॉमा बीस टाइप किया। यहाँ पर एक मिनट, यहाँ पर रेक्टेंगल कमांड लिया, फर्स्ट कॉर्नर पॉइंट यहाँ पर जीरो कॉमा जीरो लिया और मुझे डायरेक्टली दूसरा कॉर्नर पॉइंट देना है तो at the rate twenty comma twenty लिया, तो दूसरा कॉर्नर पॉइंट यहाँ पर तैयार किया जा सकता है। ये समझो मुझे इतना ही एरिया में मुझे ड्राइंग बनाना है तो Limits में सेट कर सकता हूँ। यहाँ पर Limits कमांड लिया, ये जानकारी के लिए बनाया हुआ है रेक्टेंगल, आवश्यक नहीं कि रहना चाहिए। Limits कमांड लिया, Limits ऑफ रहते तो ड्राइंग आप किधर भी बना सकते हो। फर्स्ट पॉइंट सेकंड पॉइंट, यहाँ पर अभी इधर ये कोऑर्डिनेट्स में रफली वैल्यू आपको पता चलेगा कि x का वैल्यू अभी सात है, y का वैल्यू सात नहीं सेवन, x का वैल्यू सेवेंटी फाइव है, y का वैल्यू सात है, x का वैल्यू एट्टी सिक्स है, y का वैल्यू दस के आसपास है। आप पॉइंट किधर भी दे सकते हो, लेकिन अगर Limits ऑन कर लिया, यहाँ पर Limits कमांड लिया, शॉर्टकट की L I M I T S, या फिर फॉर्मेट में ड्राइंग Limits ले सकते हो। ओके, लोअर लेफ्ट कॉर्नर समझो यहाँ पर जीरो कॉमा जीरो लिया और अपर राइट कॉर्नर समझो यहाँ पर बीस कॉमा बीस लिया। ओके, तो उतने ही एरिया में मुझे ड्राइंग में बना सकता हूँ। सिर्फ Limits यहाँ पर ऑन कर लिया, Limits यहाँ पर ऑन कर लिया और सिर्फ ऑन करके फ़ायदा नहीं रहता है, वो सेट भी करना पड़ता है। लोअर लेफ्ट कॉर्नर पूछता है, वहाँ पर यहाँ पर ये जीरो कॉमा जीरो लिया और अपर राइट कॉर्नर यहाँ पर बीस कॉमा बीस लिया, तो उतनी ही एरिया में मैं ड्राइंग दे बना सकता हूँ। ये पॉइंट लिया, ये अभी x का वैल्यू कितना है? ग्यारह, y का छः, x का वैल्यू सत्रह, y का सोलह, x का वैल्यू अभी ट्वेंटी फोर, y का अठारह। बाहर किधर भी पॉइंट क्लिक करने जाएंगे तो वो पॉइंट नहीं लेगा क्योंकि Limits चालू है। वही Limits के अंदर पॉइंट आप दे सकते हो, लेकिन Limits के बाहर पॉइंट नहीं दिया जा सकता। बाहर किधर भी पॉइंट क्लिक करने जाएंगे तो वो पॉइंट नहीं लेगा। अगर Limits Limits यहाँ पर आ, ओके Limits यहाँ पर वापस ऑफ कर लिया आ, तो पॉइंट आप किधर भी दे सकते हो। यहाँ पर लाइन कमांड लिया तो पॉइंट अभी किधर भी दिया जा सकता है। बाहर किधर भी Limits के बाहर भी आप ड्राइंग बना सकते हो। अगर ड्राइंग का मैक्सिमम लेंथ विड्थ पता है तो आप लिमिट सेट किया जा सकता है। ओके ओके थैंक यू। ये था Units और Limits कमांड। Thank you.